प्रजापिता ब्रह्मा कुमारी इश्वरी विश्व विद्याले की मुख्य संचालिका के रूप में रक्षा दीदी जी निमित हैं दीदी का जन्म सन 1948 में बटाला शहर में हुआ बचपन से ही सात्विक जीवन अपनाने वाली रक्षा दीदी में सेवाभाव और सबको सम्मान देने का विशेश कुन था सत्यकी खोज में आप सन 1960 में बटाला स्थित ब्रह्मा कुमारी सेवाकेंद्र के संपर्क में आई सन 1962 में आपको संस्था की प्रथम मुख्य प्रशासिका मातेश्वरी जगदंबा से मिलने का स्वभाग्य मिला सन 1986 से आप पंचकुला की इश्वरी सेवाओं के निमित हैं आपने आध्यात्मिक ज्ञान एवं राज्योग के प्रचार प्रसार हेतु अनेको कारिक्रम किये वर्तमान समय पंचकुला में एक सेवाकेंद्र एवं छे गीता पाठशालाओं के द्वारा पांचसो से भी अधिक विध्यारती इश्वरी ज्ञान को अपना कर अपना जीवन परमानंद से भरपूर कर रहे हैं और बचपन से मेरी ये रुची रही है कि सात्विक जीवन और दार्मिक सहित्या पढ़ना जैसे गीता, महाभारत, रमाइन, आदी क्योंकि हमारे गर में मंदर बना हुए है आज तक भी जिसमें पहले पूजा पाठ करते हैं ठाकरों को भोग लगाते हैं, उसके बाद कुछ खाते हैं तो बचपन में मेरा संसकार भी यहीं बहुत अच्छा बना 1960 में ग्यान मिला, हमारे गर के सामने ही आश्रम खुला था बहने हमें आते जाते दिखाई देती थी बहनों का सादगी बेरा जीवन और उनकी पवितरता ने मेरे को आपनी तरफ अकर्शित कर दिया और जो वीरवार को भोग लगता था हम भोग खाने के लिए जाते थे उस समय हम छोटे थे तो बहने बहुत प्यार से हमें भोग खलाती थी उसके बाद दीरे दीरे मैं ज्यान योग में आगे बढ़ी और वीरवार को जो भोग लगता था उस समय दपैर के समय लगता था सुबा के समय नहीं दिन में दस से बारम भोग लगता था उस समय हमें इतना नशा चड़ता था कि आज हम बगवान को भोग से विकार कराने वाले हैं जब तक बाबा बोग नहीं खाएंगे हम भी नहीं खाएंगे तो हम सुबह सिर्फ एक कप चाए का लेते थे और कुछ नहीं लेते थे दस बजे सेंटर पर जाते थे और हमें एक दो बज जाते थे और दो गेंटे योग चलता था बाबा को बोग सभी कार कराते थे और इतना योग का पहरा हो जाता था इतना रूहानी नश्या चड़ता था इतनी खुमारी थी और इतनी अच्छे अच्छे गीत बज़ते थे लेकन उन गीतों को एक तरफ बावा की तरफ ले जाते थे जैसे चल उड़ जारे पंची ये देश हुआ पर आया तो इन गीतों को सुनते सुनते हमारी वस्ता बहुत अच्छी बनती जाती थी हमें दो गेंटे पता ही ने लगता था कहां बीट गए हैं उसके बाद फिर कुछ भी हो मैंने निर्निया कर लिया कि मेरे को तो ब्रह्मा कमारी बनना ही है मैंने अपना जीवन ऐसे ही बताना है मम्मा पहली बार 1962 में बटाला में आए एक दिन के लिए आए थी और उस दिन सुबह की क्लास में ओपन सेशन रखा हुआ था जिसमें ग्यानी अग्यानी स सुनी हमने मम्मा के मस्टग पर इतना तेज था रुछानी अकर्शन था और उनकी चाल भी जैसे फृष्टों जैसी थी तो मम्मा को देख करके मेरे को एक चुम्ब की अकर्शन हुआ और हमने एक गंटा कलास की जब हम गर में वापिस आए तो मेरे माता जी ने कहा रक्षा बच्ची अगर आज मैंने देखा है तो आपकी मम्मा को देखा है सही मैने में यही जगदंबा है जिसको आए तक हाँ पूचते आए हैं तो उनको भी मम्मा से बहुत अकर्शन हुआ दूसरी बार मम्मा नाइन्टी सिक्स्टी फाइव में बटाला में आए एक सब सकता वहां रहे सुब्हा की कलास होती थी और शाम को चैंबर होता था। सुब्हा की कलास में मैं रोव़ कलास करने के लिए जाती थी, एक दिन मैं वहां नहीं गई य। हुँँकि उस दानी वीरवार था मैंने कहा आज दुपैर को भोग पर जाएंगे क्योंकि बंधन थे यादा जा नहीं सकते थे तो जब मैं नहीं गई तो मम्मा सुबा रोज सभी को टोली बाणते थे मम्मा ने सब को टोली दी और मेरे को देखा मत ही नहीं मम्मा ने दीदी से पूछा आज वो बच्ची नहीं आई है तो दीदी जी ने कहा आज वो दुपैर को आईगी मम्मा आज वीरवार का भोग है तो मम्मा ने उनको कहा ये टोली मेरी तरफ से उस बच्ची को देना फिर एक दिन कन्यों का चैंबर था शाम की समय मम्मा संदली पर बैठे थे और पास में अचल दीदी और चंदरमन दादी बैठे हुए थे सभी कन्या टरन बर टरन मम्मा की गोद में जा रहे थे उसके बाद मेरी भी वारी आई और मैं मम्मा की गोद में गई और मम्मा ने मेरे को शुबीरस पिलाया फिर दीदी और दादी को कहा क्या मैं इस कन्या को सेवा के लिए बेच सकती हूँ तो उन दोनों ने कहा मम्मा ये तो बंदेली है मम्मा ने कहा कोई बात नहीं आज नहीं तो काल इसके करम बंदन खलास हो जाएंगे तो मम्मा का वर्दान मेरे लिए बहुत फलीबुत हुआ जो मैं बाबा की बच्ची बन दे उस समेh मैं छोटी थी तो मैं मुदबन जा नहीं सकी क्योंकि बंदर में थे तो उस समेh दादियों ने सोचा कि हम जो भी बन देली बच्ची-आँ है उनको कैसे बाबा से मिलाया जाए तो बाबा उन तिनों में इली मेजर की कोठी में आये थे बाबा से पूछा गया बाबा को मिलने के लिए तो बाबा ने कहा जी बाबा जुरूर आएंगे तो दो दिन के लिए वाँ कोठी कराय पर ली गई और बाबा को कहा तो सब खुशी में जोमने लगी हम साकार बाब दादा को मिल पाएंगे लेकिन ड्रामा अनुसार कुछ और ही हुआ थोड़े दिनों के अंदर ही मेजर की तुभियत खराब हो गई और उन्होंने श्री छोड़ दिया तो बाबा कहीं नहीं गए बाबा सीधे ही मदबन चले गए इसलिए हम साकार बाबा को मिलने पाए हैं लेकिन ये रहा कि हम बाबा को पत्रों के दोरा बहुत मिले हैं बहुत ज़्यादा हम बाबा को पत्र लिखा करते थे और बाबा उसका रिस्पॉन दिया करते थे एक बर मैंने बाबा को गीत भी बिज़ा वो गीत था एक तो ना मिला सारी दुनिया मिले भी तो क्या है तो बाबा ने उस ग या बाबा के पास नहीं आई हो, मन से या बाबा के पास पहुंच गई हो बरस जाता है नेलों से, वो बतलाया नहीं जाता बरस जाता है नेलों से, वो बतलाया नहीं जाता तेरा वो प्यार है बाबा जो समझाया नहीं जाता लेकिन जैसे से मेरी उमर बढ़ती गई, गर के अंदर प्रिक्षई आती गई और उन्होंने कहा आप अपने जीवन का फैंसला करो, आपने क्या करना है तो मैंने कहा मैंने तो बाबा की बच्ची बनना है तो बहुत प्रिक्षें आई और उन प्रिक्षण को मैंने एक बल एक ब्रोसे के अदार पर प्रिक्षण को कुछ-कुछ पार करते गई और उन्होंने कहा आपको पता है आपने किस गर में जनम लिया है, कि स्कूल में जनम लिया है लौकिक माँ बाप का नाम बाला करना भी आपके हाथ में है और उनका नाम बदनाम करना भी आपके हाथ में है तो मैंने कहां मैंने तो किसी देदारी से लगन नहीं लगाई है मैंने तो बगवान से लगन लगाई है जिसके लिए आप कहते हो मीरा जैसी लगन लगा दे केड़ा तेरा मूल लगदा तो आपके गर में तो एक मीरा पैदा हुई है तो आप मेरे को बगवान से मिलने क्यों नहीं देते हूँ फिर भी लोकलाज के कारण काफी प्रिक्षाइं भी आई काफी उन्हें ने सहयोग भी दिया तो उन प्रिक्षाइं को मैंने एक बल एक ब्रोसे पार किया मेरे को कुछ नहीं दिखाई देता था बाबा की सवाए एक बाबा मेरे साथ है मैं और बाबा कमबाइंड है कितने जिसका साथी है बगवान उसको क्या रोकेगा अंदी और तुफान तो सचमचमन प्रिक्षाइं को एक खेल समझ करके हंस्ते हंस्ते पार किया कि मेरे साथ मेरा बाबा है अगर मैं दिड़ संकलब करूँ तो क्या नहीं हो सकता अगर मेरे अंदी जिड़ संकलब की कमी है तो मैं ने प्रिक्षाइं को कैसे पार करूँगी मैंने बड़े बाई साथ को कहा आप एक बार मेरे को मद्वबन में बेज़ो मैं मद्वबन जाकर कर डिसाइड करूँगी कि मैंने दुनिया में जाना है या बाबा का बनना है फिर मेरे मात पिता भी मान गए और मेरे बाई ने भी बड़े प्यार से मेरे को मदबन विज्जा और जब मैं पहली बार बाबा को मिलने के लिए मदबन गई जैसे पांड़ बवन के गेड़ के अंदर एंटर किया तो मेरे को ऐसी लगा जैसे बाबा बाएं फलाए खड़े हैं आओ बच्ची बाबा तो कब से आपका इंतियार कर रहे हैं तो जब मैं बाबा के सामने गई तो सरला बंजे ने कहा बाबा ये बंदेली है तो बाबा ने कहा अच्छा मदबन तो पहुंच गई मैंने कहा बाबा मैं तो आप की बनूगी तो बाबा ने कहा जो बच्ची इतनी हिमत करके मदबन आ सकती है वो आगे बहुत कुछ कर सकती है मैंने का जी बाबा बाबा ने कहा अच्छा बची बाबा आपको दो वर्दान देते हैं एक वर्दान ये हैं अमरत वेले उठकर के माँ बापको यूग का दान देना और दूसरा निर्बैता का गुन दारन करना है मैंने का जी बाबा तो बाबा ने जो दो वर्दान दिये जब मैं मदुबन से वापस आई तो मैं उस दोनों वर्दानों को प्रैक्टिकल अपने जीवन में लाया और मैंने देखा कि थोड़े समय के अंदर ही मेरे दिरे-दिरे करम बंदल खलास होने लगे और मैं बाबा के मेरे ने लगे उसी समय की बात हैं कि मैं मदुबन में थी और मेरा ओप्रेशन होना था तो मैं उस दो हॉस्पिटल में जाना था तो परताब ऐसे मैं पांड़ बवन के बरांदे में खड़े होकर के बात कर रही थी तो परताब आई कहते हैं रक्षा बें सामने दादी जी जा रहे हैं आपने दादी जी से बात की है चाहिए प्लाइबने आप आपसे शूटी लेने के लूए खड़ी हूउ परता भाई आप आप भहुत ध्यान से उपरेशन करना अगर कुछ कमी लगे तो दादी एमदाबाद भी बेश सकते हैं तो दादी ने मेरे को गले लगाया और कहा आप निश्चिन तो जाओ दादी और बाबा बैठे हैं पुआ अगर को ठादी योगो अगर इसे ही जब हमने ये जगा लेनी थी तो हम सोच रहे थे हमारे पास पैसा तो इतना नहीं है पहली किष्ट हमने एक लाख की देनी थी तो हमने एक लाख कठा किया और हम मदो بن गए और रमेश भाई से बात की रमेश भाई हमने जगा लेनी है वो कहते हैं जी एक लाग से क्या होंगा इतनी किष्टे उतारनी है फिर बाबा का गर बनेगा तो मैं तो छुटी नहीं देता हूं मैंने करने रमेश भाई आप ऐसा ना करो हम तो गर बदलते बदलते ठक गए है अभी तो बाबा का गर हमेश चाहिए कैते अच्छा दादी के पास जाओ अगर दादी छुटी दे देती हैं तो फिर मैं साइन करूंगा तो मैंने उसी समय अचल देदी भी साथ में थे मैंने अचल देदी जी को कहा दादी के पास मेरे को लेके चलो रमेश भाई ऐसी ऐसे कहते हैं तो अचल देदी और मैं दुनों दादी के कमरे में गए और दादी को कहा दादी रमेश भाई ऐसी ऐसे कह रहे हैं तो दादी में कहा ठीक है रमेश भाई तो ठीक किया रही हैं, क्योंकि पैसा नहीं होंगा तो घर कैसे बनेंगा मैंने इका दादी नहीं हमें अपने बाई बैनों के उपठर पूरा विश्वास है कि अगर उन्हें ये देड़ा उठाया है तो पूरा करके ढिखाएंगे जब सारे विश्व का मालिक बाबा हमारे साथ है तो क्या नहीं हो सकता है तो दादी नी का अच्छा ऐसी बात है रक्षय आप कर लोगी मैंने का दादी हाँ बाबा मेरे साथ है आप मेरे साथ हो मैं अकेली थोड़ी ही हूँ दादी ने बड़े प्यार से साइन किये और कहा रमेश भाई को जाकर के कैदो दादी ने छुटी दी है दूसरी बात हमारे चंदर्मन दादी जिनको पंजाब का शियर कहते थे वो दादी अमरसर में रहती थे बटाला और अमरसर में सिर्फ एग गेंटे कांतर है दादी हर संडे को बटाला में आते थे क्योंकि हर संडे को बड़ा प्रोग्राम बटाला में होता था कई बार तो दादी एक एक मास भी आकर के बटाला में रहती थी तो मैं जो भी दिल की बात थी दादी से करती थी क्योंकि दादी का जो नेचर था वो बहुत रमनीक था बहुत प्रिये था, हाट समय खुश रहते थे, मुस्कराते रहते थे और बड़े प्यार से बात करते थे, बच्चों के साथ बच्चे हो जाते थे बड़ों के साथ बड़े हो जाते थे तो मेरे को दादी का जो वहारा बहुत अच्छा लगा और हमारे मात पीता वी जब इतवार को दादी आते थे तो उनको मिलते थे तो दादी से बहुत परबावित हो जाते थे तो मैंने दादी जी को कहा दादी जी मैंने एक दिल की बात आप से करनी है तो उन दिनों बहनों की ट्रांसफर होने का चक्कर चल रहा था तो कहते आपको वहाँ जाना है मैंने का दादी जी मेरी तबियत बहुत खराब है मैं मना भी नहीं कर सकती हूँ जाओंगी भी जरूर लेकिन मेरे साथ किसी नई बहन को न बेज करके अमरत बहन को बेई जो तो बहुत अच्छा रहेंगा दादी ने कहा क्यों नहीं रक्षा मैं आपके साथ अमरत बहन को जरूर बेजूंगी तो दादी ने मेरी वो इच्छा को पूरा किया तो मेरे को बहुत खुशी हुई कि बड़ी दादियां कैसे अपने छोटे बच्चों को बड़े प्यार से चलाती हैं कि बड़े प्यार से चलाती हैं झाल झाल मैंने अचल दीडी को कहा कि मैं तो आपके पास रहना है तो हमारे गर के भी कहते थे कि आप अचल दीडी के पास रहो क्योंकि हम उनको बहुत अच्छी तरह से जानते हैं क्योंकि 98 में दीडी को बाबा ने चंडीगड के सेंटर के लिए नुजूक्ट किया था तो मेरे जब बंदन खलास हुए तो मैंने कहा मैं तो चंडीगड रहूँगी तो अचल दीडी मेरे को चंडीगड ले आए थोड़े समय मैं चंडीगड सेंटर पे रही उसके बाद कुछ समय महाली में रही उसके बाद 1986 में जब पंचकुला गीता पार्शला चल रही थी इसको बड़ा रूप देना था तो दादी जी ने और अचल दीडी ने दोनों ने हमें पंचकुला के लिए ने जुक्ट किया 1986 से लेकर के आज तक हम पंचकुला की सेवा कर रहे हैं कर रहे हैं आधर्निय रक्षा बेहन जी एक्तम निस्वार्थ सेवा करती है जब कभी सेवाओं की बात आती है तो रक्षा बेहन जी को मैं कहती फला एरिया में दीदी फला ने सेवा कर ली दीदी कहते अम्रित बेहन बाबा ने स्थिती अंत में चेक करनी है बाबा ने एरिया नहीं देखना है तो किस प्रकार से हमारे प्यारे दीधी बड़ी बड़ी बातों को भी एक सेकिन में छोटा कर देते थे और एक दम हमें ज्यादा संकल्प ना चले फुल स्टॉप लगा ना सिखाते दीधी जी एक कुशल परबंदक हैं लेकिन साथ ही साथ इकोनोमिका पार्क भी बहुत अच्छा है लव और लाका बैलेंस भी दीधी जी में एकदम परफेक्ट है हम सेंटर से इसकदर जुड़े रहते हैं इतना हमें परसनल टच फील होता है कि अपने सभी त्योहार दिवाली, दशेरा, होली हम सेंटर पर ही दीधी जी के साथ मेनाते हैं इतना सने हमें हमें रहता है कि कभी भी हमें अगर परसनल प्रोलम आ जाती है तो दिदी जी एकदम उसका निराकर्ण कर देते हैं जैसे बाप डादा ने स्वेम दिदी जी में परवेश कर इसका हल निकाला है अनंदमई स्तिथी में रहते हैं उनको इस स्तिथी में रहने के लिए मेनत नहीं करने पड़ती वो इसका नेचुरल उनकी नेचर है और यह एक बहुत बड़ा उनका लंबे समय का पुर्शार्थ है दीजी में विशेषता है कि वे कभी भी करोध में नहीं आती और जो ज्ञान है उसको ऐसे साधारन तरीके से हमें बताती हैं कि हम उसको अपने जीवन में धारन कर सकते रक्षा दीदी हर बहन भाई को सेवा का मोका देकर उन्हें आगे बढ़ाती है जिससे सभी के अंदर बहुत कुमगुचा रहता है उनकी इसी विशेषता के कारण हमारा सद्भाना भावन आज निर्विगन है आपका जो हमें साथ मिला जीवन हमारा फूलों सा खिला गुरू और माता दोनों की तरहें ग्यान और स्नेहे का आचल हमें मिला ग्यान और स्नेहे का आचल हमें मिला मन से बोलो ओम शांती मुख से बोलो ओम शांती मन से बोलो ओम शांती मुख से बोलो ओम शांती शांति है शधर्म हमारा सब का प्यारा ओम शांति सब का प्यारा ओम शांति मन से बोलो ओम शांति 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